तो आज में आप लोगों को glutes की exercise बताऊंगा यानि कि आप लोगों की hips की चर्वी को कम करके आप लोगों की hips को अच्छा बनाएगा और सुन्दर बनाएगा तो आज कल जो है train है आप लोगों को बता है booty workouts के लिए तो different types के booty workouts हैं जो कि already लोग कर भी रहे हैं आप लोगों को कुछ ऐसी ही glutes exercise बताऊंगा तो जैसे कि back की exercise है बहुत अच्छी exercise है आप लोग इसको कर सकते हैं अपनी glutes को सुन्दर बनाने के लिए muscles को मजबूत बनाने के लिए तो जो glutes की muscles होती हैं वो है glutes medius आप लोग देख रहे हैं glutes maximus आप लोग देख सकते हैं tensor fasciitis और adductor magnus और आप लोग देख सकते हैं कि यह जो जितनी भी muscles हैं actually में glutes muscles हैं और इन पर जो बहरी fat है वो reduce होकर इनको tone बनाना आप लोगों की जिम्मेदारी है तो 40 seconds के लिए आप लोगों को first exercise करना है इस exercise में आप लोगों को क्या करना है एक पैर का घुटना मोड़ते हुए अपने chest की और लेकर जाए और साथ ही जब आप लोग नीचे की और आए अपने पैर दूसरे पैर को स्कूने के लिए तो जो पैर आप लोग घुटना आप लोगों को करनी है लेफ्ट लेक के साथ और राइट लेक साथ इससे आप लोगों की जो ग्लूट की जो मसल्स है वह आप लोगों की मजबूत बनेगी तोड बनेगी इस exercise के complete होने के बाद आप लोग जो है 10 seconds का rest ले और इस 10 seconds के rest में आप लोग आराम कर सकते हैं कुछ इस भी आप लोगों को नहीं करना है दूसरी exercise के हम बात करते हैं यह भी 40 seconds के लिए आप लोगों को करनी है तो ऐसे करके 8 exercise में आप लोगों को इसमें बताऊंगा इस exercise में सामील है देखिए squat और side leg kick ठीक है तो squat आप लोगों को करना है लेकिन दोनों पैरों के बीच में थे यह exercise भी आप लोगों को 40 seconds के लिए करनी है इसमें आप लोग देखेंगे कि जो glute की जो muscles है वो आप लोगों की strong बनेगी, toned बनेगी और सभी workouts जो है वो thighs से related भी है तो आप लोगों की thighs की जो सर्वी है वो भी reduce हो सकती है अब बात करते हैं हम लोग rest की, थोड़ा rest कर लीज अब एक पैर का घुटना मोडते वे उसको तो आप लोगों को fix रखना है और दूसरे पैर को आप लोग जो है एक्दम straight रख ले अब आप लोगों को क्या करना है उसको हवा में उठाए उस पैर को जो की straight है उसको आप लोग हवा में उठाए और फिर जमीन पर लेकर आए इसमें आप लोगों का जो अंगूठा है वो जमीन से टाच होगा फिर जैसे ही टाच होगा तो आप लोगों को ऊपर ही और लेकर जाना है तो यह exercise भी आप लोगों को complete कर सकते हैं इसमें भी आप लोगों का ग्लूट जो muscles है वो स्टॉंड बनेंगी और बाहरी fat reduce होगा जि इसमें lateral walk आप लोगों को करनी है और यह भी 40 second के लिए करनी है लेकिन इसमें अगर आप लोगों के पास restricted band है पहली बात दूसरी बात आप लोगों के दोनों हाथ जो है वो जुड़े हुए है तीसरी बात आप लोग थोड़े जुके हुए है यानि कि squat position के अंदर है तो यह एक पैर को दूसरे पैर के पास लेकर आई इस परकार कि यह वो complete होती है और 40 second के लिए वोक आप लोगों को करनी है और इसमें भी आप लोग देखेगा कि सबसे ज़्यादा जो target muscles है वो आप लोगों की hamstring यानि कि thighs muscles है और glute muscles है अब rest ले लेते हैं 10 second का और उसके बाद में हम लोग start करते हैं 5th number exercise इसमें भी lateral walk है लेकिन ये different types की lateral walk है इसमें आप लोगों को left to right walk करना है और थोड़ा सा जुकतर walk करना है हातों की position similarly आप लोगों की पहली exercise की तरह ही रहेगी पैरों की जो position है उसमें आप लोगों का हमेशा पैर जो है वो wide ही रहेंगे पहले वाली म को रहना है तो इस exercise को भी आप लोगों कितने सेकंट के लिए करें 40 सेकंट के लिए इसमें भी आप लोग जो हैं देखेंगी कि आप लोगों कीINO कांफ़ मसल्स है वह भी आप लोगों की स्ट्रोंग है थाइस मसल्स है और आप लोगोंकी जूङ चूपपइक ceüm avoir canborg होता है और उसके बाद में next workout चलते हैं number 6 exercise यानि कि box jumping की और box jumping भी आप लोगों को कितने second के लिए करना है 40 seconds के लिए आप लोग box jumping करें इसमें आप लोगों को box पर jump करना है और squat करना है यानि कि box पर jump आप लोग jump करके बैठे तो आप लोगों को squat position पर करना है जैसे ही box से नीचे उतरें तो भी आप लोगों को jump करके इनीचे उतरना है ये भी आप लोग जो है अपने glute muscles को tond बनाने के लिए कर सकते हैं और ये भी आप लोग 40 seconds के लिए करेंगे तो सभी exercise 40 seconds की है best 8 exercise हैं इसे आप लोग सुभे उट कर कर सकते हैं किसी भी exercise को करने से पहले rest complete होता है number 7 exercise के और सलते हैं आप लोग hydrant kicks है आप लोगों को पता है इसमें क्या होता है आप लोग table top position में आप लोग रहते हैं दोनों हाद जो है वो आप लोगों के surface पर रहते हैं अब अपने जो घुटना मुडा हुआ है उसको अपनी उसी direction में उठाना है ठीक है जैसे कि वीडियो screen पर आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं इसमें आप लोग देखें कि wide होंगे आप लोगों के hips जो है वो wide यानि hip opener exercise भी आप लोग इसको बोल सकते हैं और आप लोगों की जो muscles हैं hips की जो muscles हैं उनका पूरा पूरा workout हो रहा है तो ये भी आप लोग add कर सकते हैं अपने hips का जो चर्वी है बाहरी जो चर्वी है subcutaneous fat visceral fat जो है जो cellulite के रूप में भी आप लोगों की चर्वी पर जमा हो जाता है वो भी कम हो जाएगा तो ये exercise complete होने के बाद rest और उसके बाद नमबर 8 exercise जो की last exercise आप लोगों की है इस exercise को अगर आप लोग धान से देखें तो आप लोग जो है table top position में हैं और आप लोगों के जो hips हैं वो आप लोगों को जैसा की screen पर दिखाए दे रहा है वैसे ही आप लोगों के बन सकते हैं तो आप लोगों को अपने एक circle से एक leg से पूरा का पूरा जो circle है वो आप लोगों को बनाना है left to right आप लोगों को legs जो हैं वो move करने हैं तो ये exercise complete होते हैं एक exercise कैसी लगी ज़रूर बताएगा और चैनल को subscribe करना ना भूलिए वीडियो को share करना ना भूलिए अपने facebook पर, whatsapp पर आज के लिए इतना ही धन्यवाद